जिन्दगी में आपको असफलता कई बार मिलेगी लेकिन असफलता में कही न कही सफल होने का रास्ता भी होगा अब ये आप पर निर्भर करता है कि आप असफल होकर ही दुखी रहना चाते हो या फिर सफलता का रास्ता ढूंड कर खुस होना चाते हो चलिए सुरू करते हैं मन को सुकून देने वाली एक कहानी एक बार एक आदमी मचली पकरने गया वहां उसने पूरी तरह से मेहनत करी हर एक तरीका अजमाया जिससे वो मचली पकर सके लेकिन हर तरीके में वो नाकामियाब रहा दिन ढलने लगा और साम हो गई अब वो आदमी पड़ेसान होकर ये सोचने लगा कि अब मैं अगर खाली हद पर जाऊंगा तो मैं और मेरा पड़िवार खाएंगे क्या चिंता करते करते उसने देखा कि वो मचली बजार के पास ही है वो जल्दी से मचली की दुकान पर गया और बोला मैं चार मचलिया खड़ी दूंगा लेकिन मेरी एक सर्थ है कि आप मुझे मचलिया जिंदा ही देंगे और मैं उन्हें खुद पकरूंगा और फिर खड़ी दूंगा दुकान दर ये सुनकर हैरान रहे गया कि क्या अजीव आदमी है लेकिन उसने एक बड़ी बल्टी में पानी भर कर उसमें चार से पांच मचलिया डाल दी आदमी ने एक एक करके चार मचलिया पकड़ी और दुकानदार से कहा ये लो इन मचलियों के पैसे दुकानदार से आप रहा नहीं गया उसने आखिर पूछी लिया कि भाई आप कैसे हो अगर आपको मचलिया चाहिए थी तो आप ऐसे ही ले लेते इतना सब करने की क्या जरूरत ये सुनकर उस आदमी ने कहा कि तुम समझे नहीं अब जब मैं घर जाऊंगा तब मेरा पड़िवार मुझसे ये सवाल जरूर तब मुझे कोई दुख भी नहीं होगा कि मैंने कोई जूट बोला क्योंकि ये मचलिया सच में मैंने पकड़ी है अब मैं जब कल मचलिया पकरने जाऊंगा तो ये सोच कर जाऊंगा कि आज मैं नाकामियाब नहीं होंगा